विशाव शोभायात्रा के साथ धर्म आस्था प्रेमियों ने लगाए गुरू के जैकारे। आराध्य श्री गुरुनानक देव जी का जन्मोत सफ, प्रकाश पर्व, सिंधी समाज के द्वारा धूमधाम से मनाया गया। इस शुभाव सर पर प्रातहकाल एक विशाव शोभायात्रा का आयोजन किया गया, जिसमें पुरुशों, महिलाओं और बच्चों की बड़ी संख्या में भागीदारी देखी गई। शोभायात्रा गुरु के जैकारों और भजनों से गुनजायमान हो ओठी, जो श्रगधालू के मन में भक्ती और आस्था की भावना को और भी प्रगार बना रही थी। भती वर्षा नुसार, इस वर्ष दी गुरुशों देवी जैन्ती, पूचि सिंदी पजयत मंडला, एवं नव्यक मंडला, सारे समाज़ारा मनाई जा रही है, पुरे समाज को हर्चोलास से भाग लिया जा रहा है, अभी शोभायात्रा पहुंचने वाली गुरुवारा साह में भोग साहब होगा, बंडारा होगा, अर्दे करके शोभायात्रा की शुरुवात अंबेट कर वार्द स्थित श्री गुरुद्वारा साहिब से हुई, और ये यात्रा पंगाओ, दुर्गा मंदिर, चिल्मन चौक, कमानिया गेट, बुधवारी, रंग्रेज घाठ होते हुए पुनख श्री गुरुद्वारा साहिब में समाप्त हुई, यात्रा के मार्ग में श्रद्धालूओं ने अपने धार्मिक प्रेम और आस्था का अद्गुर्द प्रदर्शन किया, इस दोरान विशेश रूप से महिलाओं और बच्चों में खासा उत्साह देखा गय गुरु के भजनों पर वे नाचते और गायन करते हुए अपनी भक्ती का आनंद ले रहे थे इसके साथ ही, फूलो की वर्षा कर सोभायात्रा के मार्ग को और भी खूपसूरत बना देया। यात्रा के दोरान जगह जगह पुश्क वर्षा और आतिश-बाजी से सोभायात्रा का स्वागत किया गया। और एक्ता का अद्वितिय उदाहरं भी देखने को मिला सिंधी समाज के इस धार्मिक पर्व ने सभी को एक जुट किया और सामुहिक श्रद्धा वगास्था की शक्ती का अहसास कराया मीडिया तुड़े के लिए रितेश पमनानी की रिपोर्ट गुर्णानेक जेनती के उपलक्ष में पूज सिंधी पंचायद द्वारा नौ दिवसी है प्रभाद फेरी का कारिकरम किया गया जिसका समापन आज दसवे दिन गुर्णानेक जेनती के दिन विशाल प्रभाद फेरी के रूप में हुआ पूरू संध्या में जत्तिन उदासी का रंगा-रंग कारिकरम किया गया आज बंडारे की वेवस्ता की गई है तो फेर में और रात को फिर जनमोच्सों का कारिकरम एक बजे हुआ होगा